का छाड़ अधर स्पर हम स्टार्ट करता है मारे पुच्टर अंधर जो पूचे गे थिभर एक्जाम के अधर तो यह जो पुचिब पूची गे थि Ellie ером एसिस्टन मैंस के अन्दर वके बंगें उट आइसचन मेंस के अंदर उके तो यह मेंस लेवल से थोड़ी इजी या फिर कहते हैं थोड़ी लेवल कम होती है मतलब क्लर्क लेवल के लिए यही टाप की बजल साती है यह लॉजिक की और इत्ते ही हार्ड लेवल की तो हम स्टार्ट करते है एड़ फ्रेंड्स एड़ टू एज सैट अरॉट अरॉट एबल समफे सेंटर और सेंटर आपे फ्रॉम दे सेंटर यह ओडर पिजा, पास्ता, डोनट, बर्गर ओके सच देट टू परसंस ओडर सेंट आप अफ डिश तो दो लोगों ने यापे सेंट आप अफ डिश ओडर की है ओके अभी हम लिख लेते हैं A सेंटर टु दजिट आप अफ डवन आप अफ डिशा, पहली कंदिशन एक आपर बेटा हैं नियुक्ट दे लेफट आप डवन आप ओड़र पिजा ओके B सित्स 4 तो दे ररट अफ डॉल आफ यौ दोनट गें जिसने डोनट ऑडर किया तो मतलब सी ने कह सेम डिश ऑडर यह भी ने हैं यह भी की नीचे डोनट किया heal E ordered pizza but does not sit adjacent to B E ने क्या order किया pizza but does not sit adjacent to B तो E और B adjacent नहीं है और E ने क्या order किया pizza E ने क्या order किया है pizza A E face towards center अभी A और E का पे face करते हैं? center A face towards center E sits third to the right of A अभी E कहाँ बेट्टा है third to the right of A E sits third to the right of A वो order पास था अभी हूज़ वो A के लिए A ने क्या order किया पास था not more than two person facing the same direction sit together मतलब अभी आगर E और B दोनों बाजू पे बेट्टे हैं अगर दोनों आउटाइड लिए तो उन दोनों के बाजू में जो देखेंगे वो देखेंगे inside सेट लोगी सेम डियरेक्शन में देखते हैं वही बेट सकते हैं मतलब तीन अगर इंसेड फेस कर रहे हैं तो वह साथ में नहीं बेट सकते हैं मैक्सिमम दो शें डियरेक्शन में फिर परसंग सीड बेट्वेंड डी और जी ओडर सेम डिश अश्ट एसी डी और जी में किते लोग बेटे हैं तीन लोग और G ने कौन सी डिश ओर्डर किये जो E ने ओर्डर किये हू जए हो जी के लिए मतलब G ओर्डर सेम डिश S E तो G और E ने सेम डिश ओर्डर कि ओके यह और E दोनों सेंटर्फेस कर रहे है यह आपर लिखा है हमने यह और E सेंटर्फेस कर रहे है तो अभी हम सरकल बना लेते हैं यहाँ पर अभी हम A को यहाँ पर लिखते है A को क्या है पास था A के थर्ड टू राइट में E A और यह सेंटर में फिस कर रहे हैं मैं बता है और यहाँ पर क्या दिया है सम फिसे सेंटर सम फिसे अभे फिसे सेंटर फर्स सेंटर थर्ड यहाँ पर E भी इंसाडर फिस कर रहा है अभी E को क्या है पिज़ा है यहाँ लिखाते हैं यहाँ पर E को क्या है पिज़ा है अभी E के बाज़ों में B नहीं आता मतलब यहाँ पर B नहीं है और यहाँ पर B नहीं है अभी C के 1st, 2nd, 3rd, 4th 4th to right में B है तो 4th to right में देखो अगर C यहाँ पर लिए 1st और C अंदर देख रहा है तो 1st, 2nd, 3rd, 4th तो यहाँ पर B मतलब C और B क्या आ गए एक में के opposite में आ गए C और B एक दूसरे के opposite direction में है इतना हमें मालूम पढ़ गया यहाँ से अभी E को पिज़ा है और पिज़ा के second to left में A है लेकिन यहाँ पर दो पिज़ा आते एक ही पिज़ा नहीं आता अभी जो A है अभी यहाँ पर क्या दिया है हम आगे पढ़ लेते हैं देखो यव एंड वन वो ओडर पास्ता दस नोट सिट अज़सेंट ओके वन वो ओडर बगर सिट सेकेंड तो दे राइट ओफ ठीके यच दस नोट इट बगर ठीके परसन एटिंग सेम टाइप अफ डिश फेस ओपोजिट डारेक्शन अभी देखो परसन एटिंग सेम टाइप अफ डिश फेस ओपोजिट डारेक्शन मतलब अभी अगर दो लोग पास्ता खा रहे हैं तो दोनो जो पास्ता खाने वाले हैं वो opposite direction देखेंगे और जो डोनट खा रहे हैं दो लोग उनकी भी direction opposite रहेगी एक mix से पिज़ा के जो दो लोग पिज़ा खा रहे हैं उनकी भी direction अलग अलग रहेगी तो वहाँ पे दिया अंदर देख रहा है तो दुस्तरा पिज़ा कहा देख रहा होगा बाहर देख रहा होगा और तो यह उसके second to left में को ने a है तो यहाँ पे पिज़ा आजाएगा ओके पिज़ा के second left में a ओके अभी यहाँ पे आते हैं सी और भी opposite में है एक दूसरे के और सी के third और सी के fourth to right में था भी तो यहाँ पे नहीं आ सकता तो यह जगा रहेगी opposite के लिए एक यह वाली और एक यह वाली ओके तो दो कंडिशन बनेंगी सी स्लैश बी बी स्लैश ली सी डोनट डोनट खाते हैं डोनट डोनट ओके तो यह कंडिशन में हमारी अभी डी के fourth to right में जी है अभी सामने कंडिशन देख लेते हम और डी और जी ने डी और जी ने एसी तो ई ने क्या order किया पिजा तो जी ने भी क्या order किया होगा पिज़ा को के तो एक पिज़ा या पर एक पिज़ा या पी तो यहांपे को न आज जाएगा जींग को के Алभी जी का पे अविशन गानट के थर्ड राइट में फास्स सेकेंड फर्ज फॉर्ड मतलब मतलब अगर दी यहां पर लिया फर्स सेकेंड थर्ड फूर्ट मतलब जी के ओपोजट में कौन आता है डी इसलिए हम इक बिजेश्ट कर लेते हैं यह अब हमारे यहां पर आगया क्योंकि यह जो यह पास्ता के बाज़ों में नहीं आता तो अब्यूसली फिर यफ का पे देखेगा बहार और बर्गर का पे आएगा डीग पे सिकेंड तुद राइट फर्स सेकेंड बर्गर यच डज नॉट टीट बर्गर ओके तो अभी यच की लिए जगा रहे गई यह वाली स्टिव और यच बर्गर निखाता तो बर्गर के लिए कुंसी जगर रहे गई यह वाली यफ वाली ओके परसन सिटिंग हा यह तो हमने पढ़ लौप डिरेक्शन सी अंडी डज नॉट सीट एजसेंट अभी सी और डी एजसेंट नहीं आते तो मतलब यहां पे को यहां का सी कैंसल ह हो जाएगा यहां पर भी आएगा यहां पर भी और देखो हमने क्या पर देखो पर सेंटिंग सेंटर अभी यहां पर क्या दिया है सी फेसेंटर तो जो डूसरा डोलोत चो खा रहा रहा है वो क्या देखेंगा बाहर देखेंगा ओके अभी क्या रहे गया हमारा एक बर्गर बाहर देख रहा है तो दूसरा बर्गर अंदर देखेगा ओके अभी बर्गर बर्गर हो गया डोनट डोनट हो गया पिज्जा पिज्जा हो गया पास्ता पास्ता रहे गया तो यह पास्ता अंदर देख रहा है तो दुसरा पास तका देखेगा बाहर तो यह हमारी फजल बेड़ गए थी यह पूछे गए थी यह असिस्टंट मेंस के अंदर ओके देखना कैसी लेवलेस की ओके थैंक यू